अलो प्रेंट्स वेलकम टू सिविल की गूल यूट्यूब चनल तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे लेटेस्ट रुकुर्मेंट यहां पर कोल इंडिया लिमिटेट की तरफ से यहां पर मैंने मेनेजमेंट ट्रेनी की भरती यहां पर गेट 2023 इसकोर के आधार पर जो है सेलेक्शन का क्राइटेरिया है उन सभी के बारे में आगे हम वीडियो में आपर बात करेंगी तो फटा पर से यहां पर हम देख लेते हैं तो सबसे पहले आपर हम देखे पोस्ट के बारे में तो मेनेजमेंट ट्रेनी एटू की यहां पर पोस्ट रहेगी जिसके लिए टो मिला के एक महीने का टाइम अभी है तो इसके लिए आप ओनलाइन जाकर इनकी वेबसाइट पर अपलाई कर पाएंगे लिंक जो भी रहेगा आपको अमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वहां से आप सीधा विजिट कर सकते हैं इनकी ओपीसिल वेबसाइट पर और जाक यहां पर अंपर माइनिंग की आप देख सकते हैं यहां पर माइन इंजरी में आपके पास वही इसक्रिप्त के साथ तो आप उनलगी गे साथ यहां पर जो इन्होंने एजुकेशन कौलिकेशन में डिग्री वगर मांगी है वो आपकी फुल टाइम एंड रेगुलर बैसेज वाली आपकी होनी चाहिए तो आप इसमें एलिजिबल रहेंगे साथ जो यहां पर पर संटेज मार्क इन्होंने बता रखें क्वालिक यहां पर रहेंगे बस यह गाइडलाइन जो उन्होंने दे रखी है यह वो पूरी करते हों इसमें आप देख सकते हैं यहां पर कि उनकी जो रिक्वाइड यहां पर उनके कंप्लीट हो चुके हैं उन्हीं के आदार पर जो है सेलेक्शन आपका हो जाएगा लेकिन जब भी यहां पर जो डीवи होगा फाइनल सेलेक्शन जब यहां पर होएगा जोब में तो उस टाम जो है आपको अपनी फाइनल की मार्क्सीट डापको अप्लाइघ करने होगे बागि आप फाइनल यर वाले भी इसमें जो है अप्लाइज यहां पर कर सकते हैं तो वो चीज़ यहां पर देख लें कुछ सी जो ब्रांचे हैं एक दो उसको यहां पर जो है eligible यहां पर नहीं माना गया है बाकी की सारी की सारी सिविल engineering की सभी जो ब्रांचे हैं वो सब यहां पर eligible रहेगी तो apply आप यहां पर कर पाएंगे तो आपर category wise पोस्टों का division यहां पर रहेगी तो आप इसमे देख सकते हैं total यहां पर civil engineer के लिए जो बेकेंसी थी उसमें phrase बेकמ׶ी यहां पर 107 यहां पर रहेगी आपर victims भीकलो की वेकेंसी मिला कर total यहां पर स्विल engineer के लिए यहां पर 172 total vakenसी आ है जो की इकल मिलाके 500 तो 60 होती है और अलग-अलग यहांपर आप दैख सकते हैं category वाइज जो है यहांपर divided की गई है तो उसकी डिटेल भी आप यहांपर देख लें आप किसी category से आते हैं तो उसके हिसाब से आप जो अपलाई यहां पर कर पाएंगे साथ पी डबलू बीडी जो वेकेंशिया यहां पर है रिजर करी गई है तो इनकी गाइडलाइन एक बार यहां पर आप देख लें जो मतलब यानि किस तरह से इस तरह की पी ड़लू बीडी कंडिसंस में लोग यहां पर रहते हैं उन चीजों को आप एक बार याँ पर देख लें अगर आप किसी इसपेसल केटिग्री में से आते हैं तो तो अपने सेलेक्षिं की बात करें तो जैसे कि आप ने देखाई यहांपर जो गेट को रहें उसके आधार पर यहां पर सैलेक्षिंड होगा तो उसी क मिला कर यहां पर जो है अलग-अलग फोर्मूले के अधार पर सबसे में जो चीज है आपके काम की वो यही है कि यहां पर जब केंडिडेट के संक्या बहुत ज्यादा हो जाती है तो सो टेस्टिंग के टाइम पर अलग-अलग जो इनके गाइडलाइंस होती है उसके इसाब से भरती यहां पर रहती है जैसे कि यहां पर सबसे पहले तो जो हाईर परसंटेज है उसके इसाफ से यहां पर जो है लिये जाएंगे हाईर परसंटेज अगर इसमें एक्वल रहती है किसी की मार्क वगर है तो वहां पर जो है सीनियर जो है कैंडिडेट उसको यहां पर जो ह पर रहते हैं सेलेक्ट होने के मिलाकर यहां पर बात वही आती है कि सेलेक्शन में यहां पर जो है आपका जो आपका इसकोर है जो आपके मार्क है प्रस आपकी जो भी एक्षिरेंस वगरा है सारी चीजे मिलाकर लास्ट में जब भी आती है दिकत तो उन सभी के अधार पर जो कि जब भी आपका सेलेक्शन होगा उसमें आपको जो है इनकी ओपीसल वेवसाइट के द्वारा ही आपको इनफॉर्म किया जाएगा बाकी और भी कम्यूनिकेशन यहां पर होता है तो उसके लिए आप जरूरी है कि हर बार की तरह हैं जैसे कि आपको पताए होगा कि किसी भी एक्जाम में आपको mail ID, mobile number, registration के टाइम पर आपको perfect देने होते हैं जो आपके personal हो जिसको कि आप regular यूज करते हो ताकि कोई भी information आप से मिसना हो तो वो चीज़ आप यहां पर ध्यान रखे पीस यहां पर आप देख सकते हैं 1180 रुपे की पीस यहां पर सभी category वालों को देन होंगी है जो की count की जाएगी 31 अगस्ते 2023 के इसाफ से इसाफ से आप अपनी जो एज है उसको भी आप यहां पर मेच कर लें साथ इसाथ जो reserve category वालों को reservation जो मिलता है एज के अंदर जो यहां पर relaxation मिलेगा वो चीज़े भी आप यहां पर देख सकते हैं अगर किसी को अपनी age में कुछ यहां पर लग रहा है तो यहां से वो relaxation का फॉर्मॉल देखकर अपनी eligibility यहां पर जो है चेक कर सकते हैं बाकी इसी तरह से यहां पर बेसक्ति चीज़े हैं जो भी यहां पर गाइडलाइन से रहती है रिजर्व के टिगरी वालों के लिए वो सारी आपको यहां प जो लगने के बाद आपके लिए कौन सी opportunity यहां पर रहती है salary की तो आप देख सकते हैं यहां पर वन year का यहां पर ट्रेनिंग प्रेड रहेगा उसमें आपको basic salary 50 जार दी जाएगी बाकी यहां पर जो मेक जीम आप देख सकते हैं एक लाग साथ हजार तक की salary सारे जो allowance वग opportunity है आपकी salary वगर की तो posting यहां पर ओल इंडिया में कहीं भी आपको दी जा सकती है तो उस चीज के लिए भी आप यहां पर तयार रहें और इंडिया के लिए यहां पर अलाव है तो उस हिसाब से जो है यहां पर आपको जोईनिंग दी जाएगी साथ इसाथ इनकी जो भी स इसक्सी फॉर्मल्टी सर्विस बॉंड की यहां पर रहेगी जो कंडिशन से आप रहती है कि आपसे एक बॉंड अगर भरवाए जाएगा अपलाई करने के लिए medical examination भी आपको पास करना होगा यानि कि medical या पूरिटर फिट होनी चाहिए उसके जो है आपको यहां पर सब्म पर क्लिक करेंगे वहां पर डायरेक्ट आपको जो है registration का apply now के नाम से option मिल जाएगा वहां से जाके आप अपलाई कर सकते हैं या फिर आप डायरेक्ट जाके official website से भी जो है विजिट कर सकते हैं इनके section को आसानी से आपको वहां पर मिल जाएगा multi-language में बाकी यहां पर यह जो guideline है कौन-कौन से documents आपको चाहिए होंगे apply करने के लिए तो यह चीजे भी आप एक बार डंक से इनको पहले देख ले apply करने से पहले और सारे documents आप पहले से ready रखें क्यों-कौन से format में इस तरह के documents PDF, JPG जो भी यहां पर मांगी गई है साथ ही साथ य पहले के वाले candidate है उनको यहां पर किस तरह से apply करना होगा documents लगाने होंगे वो भी यहां पर आपको मिल जाएंगे तो वो लोग भी जो है यहां पर उसको चेक कर ले एक बार apply करने से पहले यहां पर वही basics guideline है यहां पर social selection वगर होगा सारा वो CIL के अंडर में होगा जो भी इनकी last guideline रहती है किसे आप से यहां पर select करेंगे वो सारा इनकी मर्जी है उसमें किसी तरह का कोई भी objection जो है candidate यहां पर नहीं कर पाएंगे साथ यहां पर ध्यान रखे किसी तरह का modification आप अ दिक्कत ना है प्रोब्लम आने पर इन्होंने भी अपनी जो है help line यहां पर जारी कर रखी है आप इनसे contact यहां पर कर सकते हैं या फिर direct जो है हमें भी comment करके पूछ सकते हैं आपको किसी तरह की कोई भी curiosity हो और कोई भी आपको परिशानी होती है तो तो ठीक है friends इसी तरह से new job update and vacancy के लिए subscribe करें हमारे channel को and बने लिए हमारे साथ धन्यवाद